हेलो फैंस वेल्पम बाक टो मार यूट्व चानल साइंख खुशी क्रियेशन साथ की वीडियो में आपको बताने वाली हूँ कि गनेज जी का विसर्जन का क्या समय है किस समय हमें गनेज जी का विसर्जन करना है फर्स सेप्टेंबर को यानि अनंत चतुर्दशी को किस समय पे गनेज जी का विसर्जन होगा तो हम चारो पहर में यानि सुबह, दुपहर, शाम, राथ चारो पहर में गनेज जी का विसर्जन कर सकते हैं तो उसी का शुबमूरत आज में आपको बताने वाली हूँ तो सबसे पहले मॉर्निंग यानि सुबह में हम 9, 10 अ. से लेके यानि 9 बच के 10 मिनिट से लेके 1, 56 पी-म तक विसर्जन कर सकते हैं फिर आफटर नून में यानि दुपहर में 3, 32 पी-म से लेके 5, 32 पी-म तक हम विसर्जन कर सकते हैं रात को हम, सौरी, शाम को हम, अब शाम का मूरत है, 8, 07 पी-म से लेके 9, 32 पी-म तक हम विसर्जन कर सकते हैं और रात की विसर्जन की टाइमिंग है 10, 56 पी-म से लेके आदी रात के 3, 10 अ. तक तो इतने तक आप विसर्जन कर सकते हैं बट मैं तो यही कहूंगी कि आप मौर्निंग के पहर में, 9, 10 अ. से लेके 1, 56 पी-म के बीच में विसर्जन कर दें आप सुबा का नाश्ता भी करा देंगी इसमें और दुपहर का खाना भी खिला सकते हैं लगबग 1 बज़े के आसपस आप विसर्जन कर सकते हैं वरना आप आफटर नून के पहर में कर लीजी या फिर शाम के पहर तक तक तो आपको विसर्जन करी ही लेना चाहिए अगर किसी आप ओफिस व ओफिस जाते हैं तो आप रात का भी पहर चुन सकते हैं 10.56 के बाद वाला तो मॉर्णिंग में आप 9-10 नाश्ता कराके भी तुरंद विसर्जन कर सकते हैं या फिर अगर आप दुपहर का भी लंज कराना चाहते हैं आप नाश्ता और लंज कराके एक 1.56 तक आप विसर्जन कर सकते हैं तो अगर आपको ये वीडियो यूस्फुल लगी हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें मेरे वीडियो को लाइक करें और इसे जादा से जादा लोगों के साथ शेयर करें ताकि वो भी शुब मूरत जानता है थैंक यू